एक बात बोलूं, ये सही नहीं है। सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं टूटे चश्मे से काम चला रहा हूँ। उसने मुझे इस तरह से देखा मानो झूठ बोलने से मुझे सबसे ज़्यादा नफरत है। क्या आप इन सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं? नहीं ना, क्योंकि इन्हें ट्रांसलेट करने के लिए आपको सिर्फ टेंसेस और ग्रामर ही नहीं, साथ ही साथ Advanced English structure की भी ज़रूरत होती है। नो प्रॉब्लम, आज की वीडियो में हम वही सीखने वाले हैं, advance English structure with their meanings and examples. तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को क्लिक करिएगा। चलिए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला structure है गाइस, एक बात बोलूं। अक्सर हम लोग हिंदी के सेंटेंसेस में ऐसे बोलते हैं, एक बात बोलूं, यह मत करो। इस तरह के हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप do I say one thing का यूज़ करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। एक बात बोलूं, जो तुम कर रहे हो ना वो सही नहीं है। इस तरह के सेंटेंसेस को आप डे टू डे लाइफ में बोलते होंगे। आप इंग्लिश में बोल सकते हैं, do I say one thing, what you doing is not right. Do I say one thing, what you doing is not right. एक और एग्जाम्पल देखते हैं गाइस। एक बात बोलूं, तुम आज के बाद से वहां मत जाना। अक्सर आप डे टू डे लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलते होंगे। Do I say one thing, you don't go there from today onwards. Do I say one thing, you don't go there from today onwards. अगला structure है गाइस, इस तरह से या फिर ऐसे। अक्सर हम लोग हिंदी में बोलते हैं इस तरह से उसने मुझे देखा। ऐसे वाक्य को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप इन सच अ वे का यूज़ करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। उसने मुझे इस तरह से देखा मानो वो कुछ कहना चाहती हो। अक्सर आप डे टू डे लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस को यूज़ करते होंगे। आप इसे इंग्लिश में बोल सकते हैं, She saw me in such a way that she wants to say something. She saw me in such a way that she wants to say something. एक और एग्जाम्पल देखिए गाइस। तुम ऐसे बात करते हो कि मैं तुम्हें हरा नहीं सकता हूँ, है ना। आप इसे सिंपली इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आप बोलेंगे, You talk in such a way that I can't beat you. You talk in such a way that I can't beat you. यहाँ बीट का मतलब हराना है गाइस, बीट का मतलब पीटना भी होता है। हमारा अगला structure है किसी चीज़ के लिए जिद करना। मानो वो बच्चा आइसक्रीम के लिए जिद कर रहा है। जिद करना के सेंस में आप इंसिस्ट ऑन का यूज़ करते हैं। किस तरह से करना है एग्जाम्पल देखिए। तुम्हें वहाँ कोई नहीं जानता, तुम वहाँ जाने की जिद क्यों कर रहे हो? आप किसी को समझा रहे हैं, है ना, हिंदी में आप इसके लिए English बोल सकते हैं। No one knows you there, why are you insisting on going there? No one knows you there, why are you insisting on going there? एक और एग्जाम्पल देखिए। उसे जुकाम है और वो आइसक्रीम खाने की जिद कर रही है। अक्सर आप ऐसे sentences day to day life में बोलते होंगे। आप इसे सिंपली English में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आप बोलेंगे she has cold and she is insisting on eating ice cream. She has cold and she is insisting on eating ice cream. आज का हमारा अगला structure है गाइस, मुझे सबसे ज़्यादा नफरत है। कई बार हम लोग ऐसे बोलते हैं, मुझे झूठ बोलने से सबसे ज़्यादा नफरत है। इस तरह के हिंदी सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप what I most hate का यूज़ करते हैं। कैसे करना है एग्जाम्पल देखिए। पता है मुझे झूठ बोलने से सबसे ज़्यादा नफरत है। इस तरह के सेंटेंसेस को आप डे टू डे लाइफ में ज़रूर यूज़ करते होंगे। आप English में बोल सकते हैं, you know what, what I most hate is telling a lie. You know what, what I most hate is telling a lie. एक और एग्जाम्पल देखिए। मुझे धूम्रपान से सबसे ज़्यादा नफरत है और तुम वही कर रहे हो। आप इसे सिंपली English में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आप बनाएंगे what I most hate is smoking and you are doing the same. What I most hate is smoking and you are doing the same. आज का हमारा अगला structure है गाइस, सवाल ही पैदा नहीं होता। अक्सर हम लोग डे टू डे लाइफ में ऐसे बोलते हैं, झूठ बोलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इस तरह के हिंदी वाक्य को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप नो क्वेश्चन राइजेस टू का यूज़ करते हैं। कैसे करना है एग्जाम्पल देखिए। मैंने अभी ही खाया है, दोबारा खाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। आप इसे सिंपली इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। आप बोलेंगे I have just eaten, no question rises to eat again. I have just eaten, no question rises to eat again. एक और एग्जाम्पल देखिए। मैंने उसे बता दिया है, दोबारा बोलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। आप सिंपली इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आप बनाएंगे I have told him, no question rises to speak again. I have told him, no question rises to speak again. आज का हमारा अगला स्ट्रक्चर है गाइस काम चलाना। अक्सर हम लोग ऐसे बोलते हैं, अभी तुम्हें इसी से काम चलाना पड़ेगा। इस तरह के हिंदी सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप मेक डू विद का इस्तेमाल करते हैं। कैसे करना है एग्जाम्पल देखिए। मुझे एक नया फ़ोन लेना पड़ेगा, फ़िलहाल मैं बटन वाले फ़ोन से काम चला रहा हूँ। इस तरह के सेंटेंसेस को आप डे टू डे लाइफ में अक्सर यूज़ करते होंगे। आप इंग्लिश में बोल सकते हैं I will have to buy a new phone, as of now I am making do with keypad phone. आप इस तरह से इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। एक और एग्जांपल देखिए। मुझे एक नए चश्मे की ज़रूरत है, फ़िलहाल मैं टूटे चश्मे से काम चला रहा हूँ। आप इसे सिंपली इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आप बोलेंगे I need a new spectacles, as of now I am making do with broken spectacles. I need a new spectacles, as of now I am making do with broken spectacles. I hope guys आज की वीडियो लेक्चर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। So thank you so much guys for watching this video. Till then take care and good luck.